Social Phobia में क्या होता है? सोशल मतलब लोग, तो लोगों से डर, जैसे इंटरव्यू का, जॉब का इंटरव्यू देना है तो डर लगता है, आ, शादी में सबके सामने डांस करना है तो घबराहट होती है, मेट्रो में बैठने का डर, भीड़ होगी तो पता नहीं क्या हो जाएगा, और सबसे ज़्यादा जो खास बात उनके मन में चलती है, मैं बचूंगा कैसे। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हम अपनी लाइफ को वैसे नहीं जी पा रहे जिसके हम हकदार हैं। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Phobia की, जिसका सरल हिंदी भाषा में बात की जाए तो डर। डर तो हर किसी को लगता है, इसमें क्या गलत है? गलत तब है दोस्तों जब ये डर जो है ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए, या आप समझते हैं कि डरने की ज़रूरत नहीं है फिर भी आपको डर लगता है। जैसे कॉमन तौर पे आपने देखा होगा किसी को छिपकली से डर लगता है, किसी को कॉकरोच से डर लगता है। तो Phobia जो है वो एक न्यूरोटिक इलनेस है जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और ये घबराहट या बेचैनी को पैदा करती है। इसकी जो डेफिनेशन है वो है excessive and irrational fear of a person, situation और एन ऑब्जेक्ट। तो ये कई तरह का हो सकता है। स्पेसिफिकली इसको तीन तरह में बांटा जाता है। एक होता है Specific Phobia, एक होता है Social Phobia और एक होता है एगोराफोबिया। और इस वीडियो के नीचे हम तीनों जो है वीडियोस के लिंक डाल देंगे, क्योंकि ऑलरेडी हमने Specific Phobia, Social Phobia और एगोराफोबिया पे ऑलरेडी वीडियो बना लिया है और पुराने वीडियोस भी हैं हमारे इस पर। तो इसमें Social Phobia में क्या होता है, सोशल मतलब लोग, तो लोगों से डर, जैसे इंटरव्यू का, जॉब का इंटरव्यू देना है तो डर लगता है, आ, शादी में सबके सामने डांस करना है तो घबराहट होती है, स्टेज पे जाना है तो टांगे कांपती हैं। क्यों? क्योंकि लोगों का डर है। बाथरूम में वही डांस करना नहाते हुए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वही डायलॉग मारना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, गाना गाना है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सामने किसी के बोल दिया कि आप गाना गाओ तो घबराहट है। बल्कि फीलिंग तो ऐसी आती है लोग मुझे खा जाएंगे। और रिसर्च तो ये कहती है कि लोगों को लोगों से बात करने में ज़्यादा डर लगता है बजाय मौत से, साइंटिफिकली। तो ये तो हो गया Social Phobia. अगर हम बात करें एगोराफोबिया की, एगोराफोबिया का मतलब होता है कि खुली जगहों का डर या एनक्लोज स्पेसेस का डर, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाने का डर, जैसे प्लेन में उड़ने का डर, मेट्रो में बैठने का डर, भीड़ होगी तो पता नहीं क्या हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा जो खास बात उनके मन में चलती है, मैं बचूंगा कैसे। अगर उनको लगता है कि रास्ता है जिससे वो बच सकते हैं तो तो ठीक है, लेकिन अगर उनको लगता है कि ऐसा कोई रास्ता नहीं है जिससे वो बच सकते हैं तो उनको बहुत प्रॉब्लम होती है। तो उसको हम बोलेंगे बेसिकली एगोराफोबिया। उसी तरह हम बात करते हैं Specific Phobia. आपने देखा ही होगा कई लोगों को injection से डर लगता है, कईयों को खून देख के डर लगता है, और कईयों को हाइट से डर लगता है, कईयों को कुत्तों से डर लगता है, कईयों को छिपकली से डर लगता है, कईयों को कॉकरोच से डर लगता है, कईयों को डर ही डर लगता है। तो उसका मतलब क्या है कि उनको Phobia है। तो कोई भी चीज़ अगर ज़रूरत से ज़्यादा है, उसकी वजह से क्वालिटी ऑफ लाइफ ख़राब हो रही है, ऐसा छः महीने से ज़्यादा है और उसकी वजह से हर बार हमें घबराहट हो रही है और उसकी वजह से हम उस चीज़ को अवॉइड कर रहे हैं, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हम अपनी लाइफ को वैसे नहीं जी पा रहे जिसके हम हकदार हैं। इसको डिटेल में समझने के लिए आप बाकी वीडियोस को देख सकते हैं और उससे आपको मदद मिल सकती है। शेयर कर सकते हैं उन दोस्तों के साथ जिनको इस तरह की प्रॉब्लम है, और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो इसका इलाज ज़रूर कराना चाहिए, because अगर इलाज संभव होगा तो आप वो ज़िंदगी जी पाएंगे जिसके आप हकदार हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।